नमस्कार दोस्तों, कच्छा में एक सिच्छक ने पूछा गाउं और सहर में क्या अंतर है? तब एक बालक ने बहुत सुन्दर उत्तर दिया इतना ही अंतर है कि गाउं में कुत्ते आवारा घूमते हैं और गौमाता पाली जाती है और सहर में कुत्ता पाला जाता है और गौमाता आवारा गुमती है मेरे गाओं का अनपड़ आदमी गाय चराने जाता है और सहर का पड़ा लिखा आदमी कुत्ता टहलाने जाता है दोस्तों ये तो जीवन का सच है इस बच्चे ने सही बताया है अनहात आसरम में बच्चे मिलते हैं गरीबों के और व्रद्दा आसरम में बजर्ग मिलते हैं अमीरों के वक्त के साथ सब बदल जाता है पुराने जमाने में जिसे ठैंगा कहते थे उसे आज लाइक कहते हैं तो दोस्तों बात अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करें धन्यवाद दोस्तों